Oscar award 2023 Bharat के लिए बहुत ही खास रहा, क्योंकि Oscar award 2023 में भारत के दो फिल्मों ने पुरस्कार पाई है।
Natu Natu has made it to the Oscars. It is the big win for India.
Documentaries from India in the race to Oscars 2023.
The best original song, and we have got.
I believe the Elephant Whisperers uh, has won uh, in, in the category was nominated.
Wow, yes, it was.
तो आइए आज के इस वीडियो में जानने का प्रयास करते हैं कि Oscar award का शुरुआत कब और कैसे हुआ। नमस्कार, मेरा नाम है Narendra Yadav. Oscar award film जगत का सबसे पॉपुलर अवार्ड है। इस अवार्ड को पाने के लिए हर फिल्म मेकर की चाहत होती है कि हमारा भी फिल्म कभी ऑस्कर के लिए नॉमिनेट हो। इसके लिए फिल्म में बहुत सारा पैसा लगाने के साथ साथ बहुत मेहनत भी करनी पड़ती है, तब जाकर कोई फिल्म ऑस्कर के लिए नामित हो पाती है। Oscar award को हर वर्ष academy of motion picture art and science के द्वारा दिया जाता है। इस Oscar award का शुरुआत हॉलीवुड फिल्म की स्थिति को सुधारने के साथ साथ एक्टर को बेस्ट पहचान दिलाने के लिए किया गया था, लेकिन बीतते समय के साथ साथ यह अवार्ड इतना फेमस हो गया कि इसे हर फिल्म मेकर अब पाना चाहता है। Oscar award को पहली बार उन्नीस सौ उनतीस में आयोजित किया गया था। ऑस्कर कैसे नाम पड़ा, इसके पीछे एक मिस्ट्री है। ये अवार्ड को पहले एकेडमी अवार्ड के नाम से जाना जाता था, लेकिन उन्नीस सौ उनतालीस में इस ट्रॉफी को academy of motion picture and science के द्वारा ऑस्कर नाम दिया गया। तब से यह अवार्ड Oscar award के नाम से जाना जाता है। Oscar award को उन्नीस सौ छप्पन तक केवल हॉलीवुड फिल्मों को ही दिया जाता था, लेकिन उन्नीस सौ सत्तावन में एकेडमी ने एक फॉरेन लैंग्वेज कैटेगरी बनाई, जिसके बाद से भारत के अलावा बहुत से देश अपनी फिल्म को Oscar award के लिए नॉमिनेशन भेजते हैं। उन्नीस सौ अंठावन में भारत के द्वारा पहली बार मदर इंडिया फिल्म को भेजा गया था। मदर इंडिया ने टॉप फाइव में जगह पा ली थी, लेकिन मदर इंडिया यह पुरस्कार नहीं जीत सकी। मदर इंडिया के अलावा सलाम बॉम्बे और लगान फिल्म भी टॉप फाइव में जगह बनाई थी, लेकिन वो भी ऑस्कर नहीं जीत पाई। भारत के तरफ से Oscar award को पाने वाली पहली भारतीय कॉस्ट्यूम डिजाइनर भानु अथैया है, जिन्हें उन्नीस सौ तिरासी में गांधी फिल्म के लिए दिया गया था। दूसरा ऑस्कर विजेता सत्यजीत रे हैं और तीसरा ऑस्कर विजेता 2008 में आई फिल्म स्लम डॉग मिलीनियर में बेस्ट साउंड मिक्सिंग के लिए रेसुल पोकुटी को दिया गया था। चौथा ऑस्कर स्लम डॉग मिलीनियर के म्यूजिक और सॉन्ग के लिए ए आर रहमान को दिया गया था, जबकि पांचवा ऑस्कर स्लम डॉग मिलीनियर के सॉन्ग जय हो के गीतकार गुलजार को दिया गया। इस समय छठा ऑस्कर 2023 में आर आर के गाने Natu Natu को ओरिजिनल सॉन्ग के लिए अवार्ड दिया गया है, जबकि सातवां ऑस्कर 2023 the elephant whisperer को शॉर्ट फिल्म डॉक्यूमेंट्री के लिए दिया गया। इस वर्ष ऑस्कर के लिए एकेडमी के द्वारा 301 फिल्मों की रिमाइंडर तैयार किया गया था, जिनमें से भारत की कुल 9 फिल्मों को शॉर्टलिस्ट किया गया था। R R R, the Kashmir file, Gangubai Kathiawadi, Kantara, Rocketry the Nambi effect, Vikrant Rona, Chhello Shah, Main Basant Rao, Tu Saathi Kahin और इरविन निंझल जैसी फिल्म शामिल। फिल्म के शॉर्टलिस्ट होना और अवार्ड जीतना अलग-अलग बात है। पहले फिल्म को शॉर्टलिस्ट किया जाता है, उसके बाद ऑस्कर के अधिकारियों द्वारा टॉप फाइव फिल्मों की चुनाव होती है।
उसके बाद वोटिंग के द्वारा किसी एक फिल्म को चुना जाता है। आपको बता दें कि उन्नीस सौ उनतीस में ऑस्कर को 12 कैटेगरी में दिया गया था, लेकिन ऑस्कर इस समय 24 कैटेगरी में दिया जाता है। आप सोच रहे होंगे कि क्या इस अवार्ड को बेचा जा सकता है, तो इसका उत्तर है नहीं, क्योंकि 1950 से पहले इस अवार्ड को जीतने वाले के पास इसका मालिकाना हक हुआ करता था, लेकिन 1950 के बाद एकेडमी ने एक नियम बनाया, यदि कोई अपना अवार्ड को बेचना चाहता है तो उसे एकेडमी को ही केवल एक डॉलर में बेचना होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।